जंगल में एक मीनू चिड़िया का परिवार रहता था। मीनू चिड़िया के परिवार में मीनू चिड़िया, उसकी तीन बेटियां और मीनू चिड़िया का पति मानो चिड़ा रहते थे। मानो चिड़ा बहुत ही ज़्यादा कामचोर और आलसी था। मानो चिड़ा हर समय अपने घर में बैठा शराब ही पीता रहता था और कभी-कभी मानो चिड़ा अपने घर पर अपने दोस्तों को बुलाकर शराब की पार्टी करता था। और मानो चिड़े को ये भी शर्म नहीं थी कि मानो चिड़े के घर में तीन-तीन बेटियां हैं। मीनू चिड़िया हर समय अपने पति मानो चिड़े को समझाती रहती थी कि वे ये शराब की आदत छोड़ दे और कोई अच्छा सा काम धाम करे, लेकिन मानो चिड़ा मीनू चिड़िया पर गुस्सा करता और मीनू चिड़िया की बात ना मानता।
आपको बिल्कुल भी शर्म नहीं है, आप अपने ही घर में बैठकर शराब पीते हो और आपको ये भी शर्म नहीं कि हमारे घर में तीन तीन बेटियां हैं, वे ये सब कुछ देखती होंगी तो उन पर क्या असर होता होगा।
देखो मीनू चिड़िया, मैं तो इसी घर में बैठकर शराब पीऊंगा, देखता हूँ मुझे कौन रोकता है। और अगर तुम्हें मुझसे कोई तकलीफ है तो तुम अपनी बेटियों को लेकर यहाँ से जा सकती हो।
अरे जी, आप ये क्या कह रहे हैं? मैं ये घर छोड़कर कैसे जा सकती हूँ? मैं और मेरी तीनों बेटियां ये घर छोड़कर जाएंगी तो वे कहाँ रहेंगी? हमें कौन रहने की जगह देगा?
ठीक है, अगर तुम्हें इस घर में रहना है तो मेरे मुताबिक रहना पड़ेगा। जैसा मैं कहूँगा बिल्कुल वैसा ही करना पड़ेगा। अगर तुमने कोई भी चूचा करी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा मीनू चिड़िया।
मानो चिड़े की बात सुनकर मीनू चिड़िया काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है और मीनू चिड़िया को अपनी तीनों बेटियों की भविष्य की चिंता होने लगती है। एक दिन की बात है, एक दिन मानो चिड़ा अपने एक दोस्त को लेकर अपने घर पर आता है और मानो चिड़ा और उसका दोस्त मिलकर खूब मज़े से शराब पीने लगते हैं।
अरे जी, आज तक तो आप इस घर में बैठकर शराब पीते थे और आज तो आप अपने दोस्त को भी इस घर में शराब पिलाने के लिए ले आए हो। आपकी तीन तीन बेटियां हैं, वे भी ये सब कुछ देख रही हैं।
तो देखती रहें, मुझे क्या फर्क पड़ता है, मुझे तो अपनी शराब पीने से मतलब है। और हाँ मीनू चिड़िया, मैंने तुमसे कहा था ना कि ज्यादा चूचा मत करना, वरना मैं तुम्हें और तुम्हारी बेटियों को इस घर से बाहर निकाल दूंगा।
मानो चिड़े की ये बात सुनकर मीनू चिड़िया खामोश हो जाती है और वे अपनी तीनों बेटियों से कहती है,
चलो हम चारों कहीं बाहर चलते हैं, शाम तक हम चारों वापस आ जाएंगे।
फिर मीनू चिड़िया अपनी तीनों बेटियों को लेकर वहां से चली जाती है।
मीनू चिड़िया एक पेड़ पर अपनी तीनों बेटियों को लेकर बैठी काफी ज्यादा उदास होती है कि वहां पर एक बुलबुल आ जाती है।
मीनू चिड़िया, क्या हुआ? तुम इतनी उदास क्यों हो और यहाँ तुम अपनी तीनों बेटियों को लेकर क्यों बैठी हो? बुलबुल, मैं तुम्हें क्या बताऊं, ये तो घर में बैठकर शराब पीते ही हैं और ऊपर से अपने दोस्तों को भी ले आते हैं। ये सब कुछ मेरी बेटियां देखती होंगी तो इन पर क्या असर होता होगा। बस मुझे अपनी बेटियों के भविष्य की हर वक्त चिंता रहती है। हाँ मीनू चिड़िया, तुमने बिल्कुल ठीक कहा। अगर तुम्हारी तीनों बेटियां मानो चिड़े को शराब पीता हुआ देखेंगी तो उन पर बहुत बुरा असर होगा। मीनू चिड़िया, अगर मेरा पति शराब पीता होता तो मैं तो उसके साथ कभी नहीं रहती और हमेशा हमेशा के लिए मैं उसे छोड़कर चली जाती। मीनू चिड़िया, चलो मैं चलती हूँ, मुझे भोजन भी जमा करना है, बच्चे मेरा मेरे घर में इंतजार कर रहे होंगे।
ये कहकर वे बुलबुल वहां से चली जाती है।
मैं क्या करूं, अगर मैं अपनी तीनों बेटियों को लेकर उसी घर में रही तो मेरी तीनों बेटियों का भविष्य खराब हो जाएगा। बस मैंने आज से सोच लिया है कि आज से मैं दोबारा अपनी तीनों बेटियों को लेकर उस घर में नहीं जाऊंगी और मैं किसी अच्छे से पेड़ पर घोंसला बना लूंगी और मैं अपनी तीनों बेटियों को लेकर उसी घोंसले में पूरी जिंदगी रहूंगी। कम से कम इस तरह मेरी बेटियों का भविष्य तो खराब नहीं होगा।
फिर मीनू चिड़िया रोजाना काफी ज्यादा मेहनत करती है और काफी सारे तिनके जमा करती है और उन तिनकों से मीनू चिड़िया एक नया घोंसला बनाती है। कुछ दिनों के बाद मीनू चिड़िया ने दो घोंसले तैयार कर लिए थे, जिसमें मीनू चिड़िया अपनी तीनों बेटियों को लेकर सुकून से रह रही होती है। और इधर ही मानो चिड़े को ना तो अपनी पत्नी और ना ही अपनी तीनों बेटियों की कोई चिंता थी कि वे किस हाल में होंगी। बस मानो चिड़ा हर समय शराब ही पीता रहता था। एक दिन मीनू चिड़िया भोजन जमा करने के लिए जा रही होती है कि मीनू चिड़िया को सामने मानो चिड़ा जाते हुए दिखता है।
ये कहाँ जा रहे हैं? लगता है ये शराब लेने जा रहे होंगे। चलो मैं इनके पीछे पीछे जाती हूँ, देखती हूँ कि आखिर ये शराब का अड्डा किस तरफ है।
फिर मीनू चिड़िया भी मानो चिड़े के पीछे पीछे जाने लगती है। मीनू चिड़िया देखती है कि मानो चिड़ा एक सुराख वाले पेड़ के अंदर चला जाता है। मीनू चिड़िया भी फौरन उस सुराख वाले पेड़ के पास आ जाती है। मीनू चिड़िया उस सुराख वाले पेड़ के अंदर देखती है तो उस पेड़ के अंदर एक बड़ा सा शराब का अड्डा बना हुआ होता है और उस शराब के अड्डे का मालिक एक कालू कौवा होता है।
अच्छा, तो इन सब ने इस पेड़ के अंदर शराब बेचने का अड्डा बनाया हुआ है ताकि किसी को कुछ पता भी ना चले और ये खूब आराम से शराब बेच सकें। मैं अभी जाकर ये सारी बातें मिट्ठू महाराज को बताती हूँ ताकि मिट्ठू महाराज फौरन इस शराब बेचने वाले कालू कौवे को पकड़ लें।
फिर वे मीनू चिड़िया फौरन मिट्ठू महाराज के महल चली जाती है।
मिट्टू महाराज, मिट्टू महाराज, मैं आज आपको एक बहुत ही अहम खबर देने आई हूँ।
अच्छा बोलो मीनू चिड़िया, तुम मुझे क्या खबर देने आई हो, जल्दी बताओ।
मिट्टू महाराज, मैंने अभी देखा है कि जंगल के कोने में एक सुराख वाला पेड़ है। उस सुराख वाले पेड़ के अंदर एक कालू कौवा शराबे बेच रहा है।
अच्छा ऐसी बात है मीनू चिड़िया, तो फिर मैं उस कालू कौवे को शराब बेचते हुए रंगे हाथों पकड़ूंगा। चलो सैनिकों।
फिर मिट्ठू महाराज अपने दो सैनिक लेकर उस शराब के अड्डे के मालिक कालू कौवे को पकड़ने के लिए चले जाते हैं।
सैनिकों, ये वही पेड़ है जिस पेड़ के अंदर कालू कौवा शराबे बेच रहा है। चलो हम जल्दी से जाकर कालू कौवे को पकड़ लेते हैं।
फिर मिट्ठू महाराज और उसके सैनिक उस पेड़ के अंदर आ जाते हैं। कालू कौवा मिट्ठू महाराज को देखकर काफी ज्यादा डर जाता है।
ममा मिट्टू महाराज, आप यहाँ पर कहाँ से आ गए? आपको यहाँ का पता किसने दिया? कालू कौवे, ये पूरा जंगल मेरा है और तुम मेरे ही जंगल में शराब बेच रहे हो और तुम कह रहे हो कि ये बात मुझे नहीं पता होगी। सैनिकों, इस कालू कौवे को पकड़कर महल ले चलो।
मिट्ठू महाराज उस कालू कौवे को एक पिंजरे में कैद कर देते हैं और उस कालू कौवे को शराब बेचने की सज़ा मिल जाती है। अब मानो चिड़े ने भी काफ़ी दिनों से शराब नहीं पी थी, क्योंकि मानो चिड़े को काफ़ी दिनों से कहीं से भी शराब नहीं मिल रही थी। और अब मानो चिड़े को काफ़ी ज़्यादा पछतावा होने लगा कि उसने मीनू चिड़िया और अपनी तीनों बेटियों के साथ बहुत ही ज़्यादा गलत किया है।
मेरी अब शराब पीने की आदत छूट गई है। मुझे अपने आप पर बहुत पछतावा है। मैंने मीनू चिड़िया और अपनी बेटियों के साथ बहुत ज्यादा गलत किया है। मुझे उनसे माफी मांगनी चाहिए।
फिर वह मानो चिड़ा फौरन मीनू चिड़िया के घोंसले में आता है और मीनू चिड़िया से कहता है,
मीनू चिड़िया, मुझे माफ कर दो, मैंने शराब पीना छोड़ दी है और मेरी शराब पीने की आदत अब बिल्कुल ही खत्म हो चुकी है। इसीलिए मीनू चिड़िया, मेरे साथ मेरे घर में चलो। मुझे अकेले घर में रहने में बिल्कुल भी मजा नहीं आता है। इसीलिए मीनू चिड़िया और मेरी बेटियों, चलो मेरे साथ मेरे घर चलो।
अब मानो चिड़ा मीनू चिड़िया और अपनी तीनों बेटियों को लेकर अपने घर में आ जाता है और अब मीनू चिड़िया का परिवार सुकून से रहने लगता है। तो प्यारे दोस्तों, आप लोगों को ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। हमें आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा।